नमस्कार आप देख रहे हैं दली तक मैं हूँ आपके साथ अनुराधा तवर आखे हम ये सवाल क्यों पूछ रहे हैं कि ये क्या हो गया देखते देखते ये सवाल है कॉंग्रिस के लिए दिली में कॉंग्रिस जो है वो लगातार शून्य पर है 2015 विधानसभा चुनाब का नतीजा देख लीजिए या फिर 2020 जो विधानसभा चुनाब दिली में हुआ था उसका नतीजा खोल कर देख लीजिए दोनों जगे आपको कॉंग्रिस पार्टी शून्य पर नजर आएगी और अब जब दिली में दिली की दिली की दिली नगर में उप्चुनाब हुआ तो वहाँ पर भी कॉंग्रिस पार्टी का जो प्रदर्शन था वो रिकॉर्ड शर्मनाक प्रदर्शन दर्श किया गया अब तक के इतिहास में रजिंदर नगर विधान सबा सीट पर जो चुनाब हुए हैं उसमें कॉंग्रिस का सबसे शर्मनाक प्रदर्शन इस बार रहा तो आखिर ऐसा क्या हो गया कि कॉंग्रिस पार्टी जो दिली के अंदर लगातार तीन टर्म शीला दिक्षित ने बतोर मुख्यमंत्री सरकार चलाई कॉंग्रिस की उसके बाद कॉंग्रिस आज ना सब हाश्य पर है बलकि अब कॉंग्रिस जो है वो लगातार और ज्यादा निचले सतर पर जा रही है कॉंग्रेस का प्रदर्शन जो है वो अब गंभीर नहीं बलकि शर्णाख की श्रेणी में आ गया है अब आपको थोड़े आकड़े बताते हैं कि आखिर हम यह क्यों कह रहे हैं कि यह क्या हो गया कॉंग्रेस के साथ देखते देखते बात रजिंदर नगर सीट की करेंगे रजिंदर नगर विधानसभा सीट का अगर हम चुनाव में जो नतीजे आए उसको लेकर करें तो अब तक जो चुनाव हुए है 1993 से लेकर आज तक लेकिन सबसी महत्पून बात कि कॉंग्रेस का जो वोट प्रतीशत है उसमें बहुत बड़ी गिरावट देखी गई है तो अब आपको 1993 से लेकर 2022 तक रजिंदर नगर विधानसभा सीट पर जब चुनाव हुआ तो उसमें कॉंग्रेस का प्रदर्शन क्या रहा और किस तरह से शर्मनाक प्रदर्शन पर कॉंग्रेस पहुँच गई वो देखे 1993 की बात करें तो 22,234 वोट कॉंग्रेस को मिले थे 44.50 पीजदी वोट शेयर था और नतीजा हार रहा इसके बाद 2003 की बात करें तो 2003 में 21,178 वोट कॉंग्रेस को मिले यानि कि कॉंग्रेस के वोट बढ़े और 40.15 पीजदी उनको वोट शेयर था और लेकिन अगर उनके नतीज़े की बात करें तो नतीजा जो था वो फिर से डिसपोइंटिंग था हार मिली थी कॉंग्रेस को 2003 की रजिंदरनगर के चुनाव में वहीं अगर बात करें 2008 के चुनाव की तो वहाँ पर कॉंग्रेस ने जीत हासल की थी कॉंग्रेस को मिले थे 29,394 वोट प्रतिशत था 40.78 पीजदी और जीत गई थी कॉंग्रेस पार्टी इसके बाद 2013 की बात करें तो 2013 में 20,817 वोट मिले और वोट प्रतिशत था 20.88 फीजदी अजीत हार गई थी कॉंग्रेस पार्टी 2015 में वोट और कम हो गए 8,971 वोट 10,000 का आकडा भी नहीं चुपाई थी कॉंग्रेस पार्टी और वोट प्रतिशत की बात करें तो 7,8 शुने वोट क्रतिशत घट कर रहे गया था कॉंग्रे का 3941 कुल वोट मिले कॉंग्रेस को 3.08 फीजदी कॉंग्रेस का वोट परसंटेज था और कॉंग्रेस पार्टी का नतीज़ा जाहित और पर हार ही रहा वहीं अब 2022 में जो रजिंदर नगर उप्चुनाब हुआ है उसमें देखे कॉंग्रेस पार्टी को वोट मिले हैं सिर्फ 2014 बहुत जादा घटिया शर्मनाक प्रदर्शन कॉंग्रेस पार्टी का और वोटिंग परसंटेज देखें तो 2.79 फीजदी जाहित और पर 2% से थोड़ा जादा वोट प्रतिशत मिलने वाली पार्टी को जीत तो नहीं मिलेगी हार ही मिलेगी तो कॉंग्रेस पार्टी रजेंदर नगर विधान सभा सीट पर जब पहली बार चुनाव लड़ी थी हारी थी लेकिन वोट परसंटेज पर अगर आप ध्यान देंगे तो 44.50 से ज्यादा कॉंग्रेस पार्टी को वोट मिला था लेकिन जो 1993 में 44.11 से ज्यादा वोट परसं उनका 3% से भी कम है तो ये जो इतना बड़ा डिकलाइन आया है कॉंग्रेस पार्टी का दिल्ली के अंदर रजेंदर नगर विधान सभा सीट पर स्पेसिपिकली हम बात कर रहे हैं वहां पर कॉंग्रेस पार्टी पूरी तरीके से अब विलुक्त होने की स्टेज पर पहु उनिस सो अठामें से लेकर 2013 तक दिल्ली के अंदर लगातार सरकार चलाई कॉंग्रेस की ओर से श्वीला दिक्षित तीन बार लगातार दिल्ली की मुखे मंतरी रही वो कॉंग्रेस पार्टी आखिर इस तरह से हाश्य पर कैसे चली गई यह सोचना होगा गंभीरता से कॉंग्रेस पार्टी की उमीदवार के अलावा जो कारे करता है और सबसे इंपॉर्टन बार जो आला कमान है जो टॉप लीडर्शिप है उन्हें यह देखना होगा कि आखिर गल्ती कहा हो रही है दिली NCR की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं दिली तक